हेलो फ्रैंड्स वेलकम टू आर योट्यब चैनल जी के फैंस सो आज मैं इंडियन कॉंसिटूशन दा पार्ट फोर तो टली बना रहा हैं थ्री पार्ट अल्रेड़ी साड़े योट्यब चैनल उपलोड किते हैं साड़े हैं प्राइवेट वीडियो ने सो जेड़े प्रिप्टर बाइदा इंडियन कॉंसिटूशन अंडर तो टेह हैं डिस्क्रिमिनेशन किती हैं यह ओंड़ ग्राउंड ओफ रिलीजन प्रहिंटर प्रहिंटर मिस् रोक लगानी कि किसे नाल पेदपाव नहीं करना सो रिलीजन दे भीहाफ देव पर ए रोक लगाई गयी ह दे लिए इंडियन कोंसिटूशन दे केड़े आर् deta यह article है चाहि банan t सब्सक्राइब लिए कौन्सिचूशिन लिए कौन्स से लिए बीटाइब से फिर्टाइब साथीफन सब्सक्राइब लिए पर लिए राइट फंडमेंटल राइट वाज इलीटेड बाइद वर्ट्यू अफ यह जड़ा सी गा right to property यह फंडामेंटल राइट सी गा fundamental right सो एस नूँ delete कर देता गया का देता है तो 44th amendment हुन जड़ा right to property है it is a legal right legal right है it's not a fundamental right पहला है fundamental right हुनता सी गया right to property होना है यह है legal right यह जड़ा delete किता गया एक केड़ी सोध दोबारा किता गया 44th amendment amendment मतलब हुन जड़ा है सोध करना किसी चीज़ है विच so next question देता ही right to education belongs to which of the following category जड़े साठा education ले ही right है वो केड़ा किस तर अंदर right है वो है का जड़ा fundamental right so right to education it's a fundamental right of every person so next question देता ही dispute regarding the election of president and vice president of india are decided by which one of the following केंदे अगर elections दे लेई dispute create होया है यांदा है president जब vice president दे seat लेई जड़ा कोई decision लेता है यांदा है कौन लेंदा है उस time जड़ा पर decision वो लेंदा है supreme court of india कोई भी dispute मेंज चगड़ा create होजे कि election दे विच कि किसनों president बनाना है किसनों vice president बनाना है तो जड़े dispute create होगा था उससा फैंसला करेगी supreme court of india और साथी supreme court of india है जड़ी दे विच और उस दे विच मैं थो नों करा ऐसी judges दी गिंती किनी है मैं करा ऐसी थर्टी वन किती जाजने ते एक कहगे जी chief justice of india पर चार नमें जाज होर एड़ किते गे ने supreme court दे विच तो जड़ी जजने गिंती है वो है कि 35 जो चार नमें जाज जाज होए ने तो ऐसी था ना भी आसा था question कि कि किनने नमें जाज जाज होए ने वो है कि चार नमें जाज तो जो हून है कि 35 with including chief justice of india तो 35 दे विच किये 34 judges ने एंड जीड़े 35 ने हो है गया जी chief justice of india तो नाइस्ट कोस्चन देख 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 नाइस्ट कोस्चन है गया थ्रो विच Constitutional Amendment Act reservation of students belonging to SCST OVC in admission to private unadded educational institute provided सो जीड़ा SCST OVC category दे बच्चे ने सो नाइन कि admission देख देख किये है कोटा देता है जन्द reservation दिति जन्दिया ये कादे तहत दिति जन्दिया ये जित्ति जन्दिया जी 93rd in 2005 ये act है जी 93rd in 2005 एदे ताहत किये नाइन किये reservation दिति जन्दिया SC category schedule cast, ST means schedule drive and OVC means other backward classes सो इनना बच्चे नों कि admission देख देख किये reservation प्रवाइड किति जन्दिया act है जी 93rd in 2005 सो नेक्स्ट कॉस्चिन है जी which one is not included in state list in constitution of India सो मैं तो पहला भी कराई है जी 3 main list आने साथिया पहली है कि union list union list दा नाम है जी list number one and second हो दिया जी state list सेंटर गवर्मेंट दिया जी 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 सेंटर गवर्मेंट दिया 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 जी सेंटर गवर्में सो अन्नाने दस्ट है कि एधर बीचो केडी जी जाये जिए स्टेडलीस तेविच नहीं है कि एगरी passport, passport किया स्टेडलीस ताप नहीं है पर देख लेने हैं कि युशन दर स्टेडलीस तेविच पुलिस, प्लिस भी यंदे स्टेडलीस ती अन्दर, law and order, ये भी यंदे जी सब्सक्राइब सैवं सब्सक्राइब एक सब्सक्राइब एक नंब लिस्ट आने तर्ड लिस्ट नई चान्ट निया छुट्ट है सब्सक्राइब जड़ी प्रविधान देता है यह देता है जी आर्टिकल 331 सो आर्टिकल 332 देविच किये है देता है कि प्रेजिडेंट किये दो बंद्यां दी नॉमिनेशन कर सकते हैं एंगलो इंडियन्स सो नेक्स्ट कोश्चन देता है in how many states a political party must be recognized to become a national party कहिए अगर किसे state party ने national party बनना हुए तो recognized party होने जाएं देफ। स वाइन सरेगा 4 states कहिए कोई political party है अगर उसने national party बनना है पहलना कि यहों चार state हता है गई रिकोगनाईजड party बनने जाएं देफ। फिर योह नेशनल पार्टी दा दर्जा लाई सक दिये तो वाट इस दा मैक्सिमम सट्राइंथ मैं उनी उनी क्राइशी जी मैक्सिमम सट्राइंथ है गिया पांसो बोवंजा और राज्या सबादी किनी सट्राइंथ हों दिया ओधी हुन दे 250 फिर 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 या एन्टास लोगन ऌया सिगा एह केडे प्लान देविच दिता गया सिए यह फिफ्थ प्लान सिव देविच्छ यह स्लोगन गरीबी हटाओ सो नेफ्सक्राधस कोस्च्चन कें रहे हुई अर्टिकल्स टैरापcono चिलीट सब्सारी कर कें श्यृत कर लिए रहे हίο देटेंए रहे है jamal of Indian Constitution Article बत्ति Article 32 This question is also very important Jamal of Indian Constitution के डी आर्टिकल नों गाँ थे? Article 32 So next question दिखे ले Right to freedom is granted in which article? So सड़ा ज़ी ले Right to freedom है फे के डी अर्टिकल चे देता है? Article 19 Article 59 पिच्च है जी Right to freedom This is also important Next है काई The word secularism was added to the प्रिएंबल ओफ दा कॉंसिटिशन ओफ इंडिया भाई विच अमेंडमेंट यह भी बहुत इंपोर्टेंट है जी दिस कोस्टिन इस आल्सो बेरी इंपोर्टेंट सो यह रिपीट भी होया तिन चार वाज एक्जाम देविछ सेकलिडरिजम वर्ड है एहे एड किता क्या सी 42nd amendment तुसी कि अगर थोनुं कोस्टिन नहीं भी आनदा ता भी तुसी लगा साथ देओ 42nd amendment सो कोस्टिन जीड़ा कि थोड़े सही होंदे काफी चांसस होंगे को मोस्टली येड़े कोस्टिन पुछे जांदेने 42nd amendment ते ही पुछे जांदेने और जोड़ी 42nd amendment है ऐस दे उपर इनियां सोधा होयां सी ऐस उनुं मिन्नी constitution दा भी नाम देता गया है पंचायत राज is included in पंचायती राज है का दे विच दिता है यह हुदा जी state list दे अंदर state list दे विच दे पंचायत राज पंचायत राज दे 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 लिए दा amending power of constitution of India is described in article जड़ी amendment करनी हुदी है पावर्स हुदियाने amendment powers of constitution of India अगर सब्दा आन दे विच कोई amendment करनी है तो केड़े आर्टिकल दे तहत कर सकते है आर्टिकल 368 तो आर्टिकल 308 दे तहत आसी सब्दा आन दे विच कोई amendment कर सकते है तो this is also very important आर्टिकल 368 तो next है का जी एक question बहुत ज़्यादा इंट्रस्टिंग है तो हुन सारे नों पता कि आसी बोटा मान जाना है कि नी उमर होनी जाएंगे साधी 18 साल पहला है 21 साल होंदी सी तो है केड़ा इमेंडमेंट होई सी जीदे तहत की है उमर 21 साल दो 18 साल कर दिती गई कि उन 18 साल दा बच्चा भी वोट पास सकता है जड़ाह 18 साल दा बच्चा होगया वसनों सी बाल्ग बच्चा मन देयां की वाल्ग हो गया उन रहें वोट पास सकत है एमेंडमेंट है कि जी 61st सो एकार्टमी सी जीदे विच कि ए जड़ी वोटिंग एजे कटा दिती गई 20 साल तो 18 साल कर दिती गई this question is very very important so next new political parties in india are recorded by new political parties election commission election commission next question which article of indian constitution relates to right to education so right to education who is right fundamental rights article 21a so next how many subjects have been included in union list union list किने subject देते हैं 97 97 subject union list very important the first handwritten indian constitution was signed by dash members of constitution assembly so जड़ा पहला सी का handwritten indian constitution सी sign किता कैसी किने members ने किता सी constitution assembly दे ये members है कैसी 284 so 284 मेंबरा ने ऐसी उपर sign किते सी ए हैंड रिटन indian constitution मना है कैसी 284 मेंबरा ने sign किते सी so next देते हैं union council of minister is collectively responsible to अज़े ज़ाब दे हैं किसनो नहीं लोखसवा नहीं कि कोई भी जड़े कोई काम ती जवाब देना है लोखसवा देना है union council of ministers So next question देटें Who has the power to review the judgment delivered by the supreme court कैने अगर कोई judgment देथी कोई फैंसला कारता जजजने supreme court दे जजने वो उसनो review कौन कर सकता है वी दबारा वोदी जांच परताल कौन कर सकता है वो है गाजी president President कोई अधिका आरहा है कि वो review कर सकता है किसे भी judgment देथी अगर Supreme Court ने कोई judgment दे थी So next question देख देख देए A non member of parliament can be a minister for a maximum period of Can they, अगर कोई parliament दा member नहीं हैगा पर वो minister बन सकता है Maximum किने से मली Maximum period है गई 6 month कि अगर तुसी minister बनना है पर तुसी parliament दे member नहीं हैगे ता maximum तुसी बन सकता है 6 मिन या ली 6 month So next है गई The total number of states in India with legislative council So साधिया किन्या states ने गया जिनना कोई legislative council है गया यह हैगे जी 7 number of states So 7 states नहीं है नाम दास देना आंतरा परदेश, बिहार, जम्मू कश्मीर करनाटका, महरास्टा, तलंकरा एड उत्तर परदेश So जम्मू कश्मीर नों किया हूँ यूटी बना देता गया है So जोड़े दो नम्यां यूटी बनेने होँ ने जम्मू एड लदाख So as question दा अंसर है जी 6 हूँ किन्या number of states दे गोले legislative council 6 अगर जम्मू कश्मीर नों include करिये फिर 7 पर हूँ जम्मू कश्मीर किया स्टेट नहीं रही So as करके जी 6 number of states ने अंधराप्रदेश, बिहार, करनाटका, महराष्टा, तिलंगरा एड उत्रप्रदेश So 6 number of states को लिएगे अपनी खुदी legislative council So next question दे दे The most important part of panchayat system is So panchayat system दा सब्तों important part की हिंदाजी ग्राम सभा ग्राम सभा सब्तों important part हिंदाजी किसे भी panchayat system दा So next दे दे Which article of Indian constitution explain the functions and powers of chief minister So केड़ा article है जिसदे विच किया powers लिखिया है जैने chief minister दिया मुख मंतिरी दिया पावरा लिखिया है जिस तरा दे विच हरे एक मुख मंतिरी दिया powers अथे functions लिखें दिया Very important article 167 So next question एवाडा question बहुँ जादे है एग्जाम दे विच तिन चारवरी रिपीट होया है Which fundamental right was called soul and heart of constitution by Dr. Ambedkar So केड़ा जेड़ा fundamental right है जिसनों बोल दें जैसी soul and heart soul and heart of constitution ए राइट है का जी right to constitutional remedies right to constitutional remedies जैसी नों बोल देजी soul and heart of constitution very important So next है का जी In India local government is the subject of local government हों दिया वो केड़ी list दे अंदर आंदिया वो जेड़ी state list दे अंदर local government So next question देखते है एक question में तोनों करवाया भी सी होनी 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 को फेर आ गया कि which of the following constitution amendment has been described as mini revision of constitution मैं तुन कराया से नहीं कि mini constitution किसनों बोल दया है यह है कि 42nd amendment So 42nd amendment दे उपर ही काफी बार exam दे बीच question देखनों मिले है So ऐसे नहीं mini constitution भी बोले जाना है यह है कि 42nd amendment So next question है का जी Article 44 of Indian constitution in visage a uniform civil code for all किनना लिवन आंदा जी है uniform civil code for all citizens जड़ा article 44 होनदा है यह कि uniform civil code प्रवाइड करदा है for all citizens सारे citizens नहीं प्रवाइड करदा है So next question देखते हैं Who has the power to appoint additional judges for the clearance of area of work in high court कि की देखोल पावर है कि ओओ additional जजजानों लगा सकता है clearance कर ले कि उत्थे की ज़्यादा कम आगया किसे high court देविच ताँ उस टाम देखोल पर additional judges दी नियुकती किती जा सकता है यह कौन कर सकता है President of India President of India एक मैं तो नो बिल्कुल सिंपल जी कल दासा है जेनिया powers हों दियाने Central level देपर Central level देउपर सब्तो ज़्यादा पावर हों दियाने President of India देपर President of India होंदा होज देखोल सब्तो ज़्यादा पावर हों दियाने और अपर स्टेट दी गाल करी है ता Governor ज़्यादा पावर हों दियाने तो देखो जजदी नी उखती करनी है आपोइंटमेंट करनी है ज़्यादा आपावर भीच ज़्यादा पावर्स दी धासा होज दी ज़्यादा नो रखना दाएक करेगा जी President of India सो नेक्स्स्क्षचिन दुन देखी दिजिं Article 5 of Constitution of India deal with जटा Article 5 एक Constitution of India दा एक अजनाल डील करदा एक करदा जी Indian citizenship आर्टिकल 5 So next question देख़ा देखा है कलकार कमेटी वाज इस्टेबिश्ट फोर एक question बहुत मुटन था है मैं खूद देखा है जी दो तिन बार एक्जाम देखा है एक आदल इबना इगे इसी, इबना इगे इसी tax reforms, so tax reforms लिए इबना इसी है, कलकार कमेटी, so next question दिखे देंगे, first amendment to the fundamental rights for the social reservation policies to the state was brought by, so जेटी पहली सोध किती इसी fundamental rights देविच, social reservation policies लिए, so जेटी जेटी जान दिसी पंडित जवारलाल नहरु जी ने, so पंडित जवारलाल उसी चाच्चा नेरु बोल देया, so उन्दाने यह पहली amendment किती सी fundamental rights देविच, for social reservation policies to the state, so next question दिखे देए, right to privacy is a fundamental right, belonging to which of the following article, so पहले कहलता थो नो पता होना चाहिए, right to privacy, it is a fundamental right, it is a fundamental right, जिसतना के right to education, it is also a fundamental right, and right to privacy, it is also a fundamental right, and right to privacy, it is also a fundamental right, पार्ट 3 of constitution, article केड़े केड़े अंदेने अदे विच, article 12 to 35, so part 3 यह जेड़ा constitution दा, जिस दे विच आर्टिकल अंदे जी, 12 तो लेके 50 तक कर, as दे विच आंदा जी, right to privacy, so next देख देए, so next question देख देए, who act as a chairperson of GST council, so कौन है जेड़ा chairperson है, GST council दा, वागा जी, union finance minister, so सा chairperson है, chairman है, GST council है, GST वो देए, goods and services tax, so next question देख देए, which are the articles come under the right to freedom of religion, so यह केड़ा राइट है जी, right to freedom of religion, so यह जेड़ा जी, article 25 to 28, so article 25 तक कर, as दे अंदा जी है, right to freedom of religion, so next question देख देए, the minimum wages act, the minimum wages, देख देए, किसम तन खाद देए, किसम तन खाद देए, कर्टकाट कीनीованख देनेए, so as देभेच, fix किती हैंदे कर्टकाट तुसी आयस मंदे नो, इन्नी इї तन खाद देनी है, qualification बेस्ट बेस देए, किया बंद किती हैं, जिस तरह कहजोंद कि graduation नो, कर्टकाट दा स्याथ तनकाद देनी है, so ऐस तरह है, fixation किती हैंदे ऐसान डे यह सेटा पंचायत एक्स्टेंशन है तुषडीूर एरिया स्टम्न केड़े साल विची सिने है विच्छ सेफी 1996 named Anci एसपनट एक्सटेंशन है। इसा थे फिल फोल्फोम है पंचायत एक्सटेंशन है। इसा विचास पॉल्फोर्म और ए sensing विच पार्ट पार्ट सेवंटीन तारा नंबर पार्ट सेवंटीन सारे आर्टिकल्स लेटर टू ओफिश्यल लेंगज इस कोश्चन इस अलसो वेरी इंपोर्ट है तो नेक्स कोश्चन देखें दर पॉब्लिक अकाउंट कमेटी इस प्रेजेंटेड इन सो जड़ी है पॉब्लिक पॉब्लिक अधेजी टाइसो 250 तो थेंक्यू सो मच फोर वाचिंग दिस वीडियो एंड दू सब्सक्राइब तो आवर यूटिब चैनल जीके फैन्स सो अगर फस्टाइम साथी वीडियो देखने साथे यूटिब चैनल जीके फैनु सब्सक्राइब कार लो स्वाजिक के आनाउसमेंट करनी सी तो लिए सो सी पील डिया अनलय आउनलाइन क्लासे ळू कर चो यह तो औल्लाइन वीडियो औलइन क्लासे आउनलाइन क्लासे भी सो काफी बच्य आप्च जीक्त discrimination तो पूरे इसी exertे यृषिर रहिए औली टूफु जान में सब्सक्राइब करा दोटे बंदा मन है गया तब प्लीज जोईन कर लो only 250 रुपीज फीज है only for today सिर्फ आजज बास्ते है यह है 250 फीज थेंक यू